हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं B T S C J result के रिगार्डिंग। BTSC आयोग के द्वारा दो तारीख को B T S C J का रिजल्ट जारी कर दिया गया, जिसमें बहुत सारा गलतियाँ था फोर्टी परसेंट रिजर्वेशन को लेकर के, और पहले डिपार्टमेंट सेलेक्ट कर लिया गया था आयोग के द्वारा, जिससे कट ऑफ हाई चला गया। तो रिजल्ट के रिजल्ट को लेकर के BTSC छात्रों के द्वारा आंदोलन किया गया BTSC के समक्ष। तो BTSC आयोग ने आंदोलन से प्रभावित होकर रिजल्ट को रोक दिया गया और चार तारीख को BTSC आयोग के द्वारा एक नोटिस जारी किया गया, जिसमें रिवाइज रिजल्ट की बात कहा गया था कि रिजल्ट को फिर से फर्जी कैंडिडेट को बाहर किया जाएगा। और जो छात्रों का मांग था कि फोर्टी परसेंट रिजर्वेशन में पहले पहले लड़कन को मेरिट वाइज सेलेक्ट कर लिया जाए, उसके बाद डिपार्टमेंट को डिपार्टमेंट सेलेक्ट किया जाना चाहिए। तो ये आज हम बात करें तो चार तारीख को BTSC आयोग के द्वारा एक नोटिस जारी किया गया था, जिसमें सारी बातें को एक्सेप्ट किया गया था कि हाँ, जिस तरह से जो भी अगर रिजल्ट में गलतियाँ हुआ है, फर्जी कैंडिडेट हैं जिनका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं था, वो भी फाइनल सिलेक्शन लिए हैं, तो इन सब सारी गलतियाँ था BTSC आयोग के द्वारा जो खुद उन्होंने एक्सेप्ट किया था। तो आज हम बात करें तो आज चार तारीख को BTSC के द्वारा नोटिस दिया गया था और रिवाइज रिजल्ट की बात कहा गया था। तो आज सात एक सप्ताह होने को है, BTSC आयोग के द्वारा अभी तक कोई कार्रवाई नहीं किया गया है। तो हम लोग जितने भी स्टूडेंट हैं BTSC JE का जो फॉर्म फिल किए थे और काउंसलिंग करवाए हैं, सभी से हम आग्रह करते हैं कि एक बार फिर हम लोग आज सात चार दिन होने वाला है और BTSC आयोग के द्वारा अभी तक रिजल्ट को लेकर, रिवाइज रिजल्ट को लेकर कोई update नहीं दिया गया है। और हम लोगों ने मेल के थ्रू, बाई मेल के थ्रू और फिजिकली वहाँ पर जाकर अपना इशू वहाँ पर रखे हैं, रखा रखा गया है। तो अब हम लोग को आज सात चार दिन होने को है, तो BTSC हम सब जितने भी स्टूडेंट हैं मिलकर अब हम लोग को एक बार फिर से रिजल्ट की मांग करना चाहिए, रिवाइज रिजल्ट की मांग किया मांग किया जाना चाहिए, जिसमें बहुत सारी गलतियाँ था, उस सब गलतियों को BTSC आयोग के द्वारा को को हटाकर हम लोग को रिजल्ट देना चाहिए। और रिजल्ट इस तरह होना चाहिए जो कि फोर्टी परसेंट रिजर्वेशन सिस्टम है, उसमें जो सिक्सटी परसेंट लड़का था जिसका मार्क्स हाई है उसको सिक्सटी परसेंट में रखा जाना चाहिए और पहले डिपार्टमेंट सेलेक्ट नहीं होना चाहिए। हम लोग को मेन मैटर यहीं पे था कि पहले डिपार्ट डिपार्टमेंट सेलेक्ट नहीं करना चाहिए, डिपार्टमेंट वाइज आप डिपार्टमेंट वाइज आप सिलेक्शन नहीं दे सकते हैं, नहीं देना चाहिए, नहीं नहीं दिया जाना चाहिए था। तो इन सब बातों को लेकर हम लोगों ने BTSC आयोग के समक्ष अपनी बात को रखा था और आज सात चार दिन हो गया। तो एक बार फिर हम लोगों को सभी से जितने भी स्टूडेंट हैं BTSC JE को जिसने काउंसलिंग करवाया, एक बार फिर से हम लोग को BTSC से अपने रिजल्ट को रिगार्डिंग बात करना चाहिए और रिजल्ट की मांग करना चाहिए। हो सकता है अगर BTSC के द्वारा जो रिजल्ट दिया जाए उसमें हो सकता है बहुत ज़्यादा त्रुटियाँ हो, तो फिर आगे जो भी स्टेप लिया जाएगा उसको देखा जाएगा। तो फिलहाल हम लोग को एक ही बात है कि रिवाइज रिजल्ट जारी किया जाए, जितने भी त्रुटि था BTSC आयोग के द्वारा किया गया था सबको सुधार कर रिवाइज रिजल्ट को जारी जारी करना चाहिए BTSC आयोग को। तो अब हम जितने भी स्टूडेंट हैं सबसे हम यही अपील करते हैं कि आप लोग BTSC आयोग के समक्ष अब रिजल्ट को लेकर एक योजना का तैयार किया जाए और रिजल्ट की मांग किया जाए। Thank you for watching this video. अगर चैनल पर पहली बार आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें।